Good evening friends, my name is Raj और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Raj Technical Analysis। आज का डेट है 12 फैब 2022। आज हम लोग जिन शेयर्स के ऊपर मंथली प्रीव्यू करेंगे वो है canarabank, जहां पे सारे टारगेट अचीव हो गए हैं। अब इस शेयर पे क्या करेंगे, एस्ट्रल पॉली पे बात करेंगे। मैंने हमेशा बोला है सपोर्ट रेजिस्टेंस के बाद प्रॉफिट बुकिंग भी ज़रूरी है। 80% शेयर जो है सपोर्ट रेजिस्टेंस में चलते हैं, आपको रेजिस्टेंस से नीचे आते ही सेल करना है और सपोर्ट पे आने तक का वेट करना है। अगर आप मेरे वीडियोज़ रेगुलरली देख रहे हैं, 80% शेयर्स में ये चीज़ प्रूफ ऑलरेडी मैं कर चुका हूं। बात करेंगे kotak महिंद्रा क्या इस महीने 1600 आएगा या 2000 टच करेगा, तो वीडियो ज़रूर पूरा देखिए। पूरा वीडियो देखेंगे तो आपको कहीं ना कहीं टिप्स मिलता है जो आपको शेयर एनालिसिस करने में काफ़ी मदद करता है। साथ में आप कोई भी कंपनी के ऊपर वीडियो बनवाना चाहते हैं तो जल्दी से मेरे कमेंट बॉक्स पे बताइए ताकि मैं उस पर जल्द से जल्द रिसर्च करके वीडियो बना सकूँ। बट वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको भी रेगुलर अपडेट मिलता रहे। मेरे चैनल की यूएसपी ये है कि मैं आपको डेट के साथ वीडियो बनाता हूं और आपको सही सपोर्ट और रेजिस्टेंस बताने की कोशिश करता हूं। मेरे चैनल की दूसरी बड़ी यूएसपी ये है कि मैं यहां पे हर Friday Saturday Sundays monthly preview बनाता हूं। इससे जितने भी मेरे सब्सक्राइबर है, अगर वो इन शेयर्स पे इन्वेस्ट कर रहे हैं या ट्रेड कर रहे हैं तो उनको हर महीने इन शेयर्स के सपोर्ट और रेजिस्टेंस अपडेट होते रहते हैं, अगर उन्होंने साथ में बेल नोटिफिकेशन भी ऑन किया है। और मेरे सपोर्ट और रेजिस्टेंस कितने काम करते हैं इसके लिए आप मेरे मंथली प्रीव्यूज़ के कोई भी 10 वीडियो निकाल के चेक कर सकते हैं। साथ में आप मेरी प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं, यहाँ पे भी मैंने आप लोगों के लिए कैटेगरी वाइज क्लासिफिकेशन किया हुआ है। अब बात करेंगे आज हम लोग जिन शेयर्स के ऊपर मंथली प्रीव्यू कर रहे हैं, बट उससे पहले आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे जरूर देखिए जहां पिछले महीने इन्हीं तीनों शेयर्स का मैंने मंथली प्रीव्यू किया था। बात करेंगे canarabank। canarabank company क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे जरूर देखिए। canarabank पे मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था 11 जैन 2022 को, जब इसकी क्लोजिंग हुई थी 221.40, सपोर्ट 1 170, सपोर्ट 2 190, सपोर्ट 3 210, रेजिस्टेंस 1 230, रेजिस्टेंस 2 250 एंड रेजिस्टेंस 3 है आपका 270 का। canarabank आज के डेट पे 12 फैब 2022 200 डे ईएमए के ऊपर है, 251.50 की closing, support 1 170, support 2 190, support 3 210, resistance 1 230, resistance 2 250 and resistance 3 आपका 270। हाईएस्ट अगर आप इसका देख रहे हैं 272.80 है, जो कि रेजिस्टेंस 3 इसने टच कर लिया है। और बात करेंगे इसका इस महीने का जो लोएस्ट है वो है 204.65, जो कि सपोर्ट 3 के जस्ट नीचे आया था। जो मैं आपको हमेशा बोलता हूँ टारगेट्स आपको canarabank रेगुलरली वीडियोस देख रहे हैं तो डेफिनेटली अगर आपने सपोर्ट पे लिया है 150 से 180 के रेंज पे तो आराम से होल्ड कर सकते हैं। 250 के नीचे आया नहीं है अभी तक, 270 भी इसने टच किया।
तो जिन लोगों ने 200 पे बुक खरीदा रहेगा 270 तक उनको अपॉर्चुनिटी मिली थी। अब वेट कीजिए फिर से सपोर्ट लेवल पे आने के लिए। देखो, लालच अगर आप करोगे, कभी ऐसा पॉसिबल नहीं है कि आप कोई शेयर को उसके लोएस्ट में ही खरीदोगे और उस शेयर के उसके हाईएस्ट में ही आप बेचोगे। यानी कि आप अगर सोच रहे हैं 270 का मैंने दिया है और 272 हुआ 270 या तो आपको वैसा फिक्स करना पड़ेगा कि भाई 270 मेरा टारगेट है 270 हो गया 270 से नीचे आया 269 पे उसने टच किया तो मैं सेल करूंगा। उसके बाद भले वो 270 या 280 या 290 जाने दो। You have to be very strict on this. मैंने हमेशा बोला है इसमें आपको एज ए रोबोट काम करना पड़ेगा, तब भी आप ये सपोर्ट रेजिस्टेंस का काम कर सकते हैं, और एल्स आपको यहाँ पे भी फ़ायदा नहीं होगा। मैंने आपको कई बार ऐसे शेयर्स में दिखाया है जहाँ पे आपने सपोर्ट पे बाई किया, रेजिस्टेंस तक आपने देखा, आप प्रॉफिट में थे, आपका पोर्टफोलियो प्रॉफिट में था, बट आपने सिर्फ उसे बेचा नहीं, आपको लगा कि अभी तो जस्ट रेजिस्टेंस से नीचे आया है, जल्दी आ जाएगा, जल्दी आ जाएगा, और वो सपोर्ट तक आ गया। कितने सारे शेयर में ऐसा हो चुका है बहुत सारे लोगों के साथ। इसके लिए मैं आपको बोलता हूँ सपोर्ट पर अगर आपने बाई किया है, रेजिस्टेंस से नीचे आते आपको सेल कीजिए और वेट कीजिए, फिर से उसी शेयर को सपोर्ट पे आने दीजिए। मैंने अभी बताया 80% शेयर मैंने अपने इतने सारे वीडियोस बना चुका हूँ, आपको दिखा भी चुका हूँ। ये देखो रेजिस्टेंस पे था, अभी फिर से सपोर्ट पे आ गया है। बात करेंगे Astral limited. Astral limited company क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे जरूर देखिए। एस्ट्रल लिमिटेड का मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था 11 जैन 2022, जब इसकी क्लोजिंग हुई थी 2452.65। Support 1 2000, support 2 2200, support 3 2400, resistance 1 2600, resistance 2 2800, resistance 3 मैंने ब्लैंक छोड़ा था। एस्ट्रल लिमिटेड आज के रेट पे बारह बारह फैब 2022 इसकी जो क्लोजिंग है 2073.85 है। सपोर्ट 1 अगेन 2000 पे ही दे रहा हूँ, support 2 2200, support 3 2400, resistance 1 2600, resistance 2 2800 and resistance 3 again blank छोड़ रहा हूँ। हाईएस्ट अगर आप इसका देख रहे हैं 2524.95 है और इसका इस महीने का जो लोएस्ट है 2042.55 है, बट 2000 इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है। ये मैं जो आपको बताता हूँ हमेशा, मैं आपको यहाँ पे जो भी सपोर्ट और रेजिस्टेंस देता हूँ वो एज पर ग्राफ देता हूँ। बट अगर आपने 2400 500 पे बेचा है तो वेट कीजिए, क्या यहाँ से और नीचे आ रहा है 2000 ब्रेक करेगा तो मैं आपको अगले महीने इसके रिसेंट अपडेटेड फिर से अवेलेबल कराऊंगा। और मैं आपको हमेशा जैसे अब भी बताया था आपको canarabank में हो गया या कोई भी शेयर हो गया, रेजिस्टेंस आप देखिए एस्ट्रल लिमिटेड के वीडियोज़ अगर आप मेरे रेगुलरली देख रहे हैं तो 2000 के नीचे मैंने आपको वहाँ पे सजेस्ट किया था, 2400, 500, 600 तक गया और आप देखिए वापस 2000 के लेवल पे आ चुका है, ऑलमोस्ट 2000 के लेवल पे आ चुका है। ये मैं आपको हमेशा बोलता हूँ, ऐसा हर शेयर में ये चीज़ होता है, सपोर्ट के बाद वो सपोर्ट आएगा, वो कितना भी ऊपर चला जाए उसमें करेक्शन आने के बाद वो अपने सपोर्ट जोन पे ज़रूर आते हैं। इसके लिए मैं आपको हमेशा बोलता हूँ 80% शेयर सपोर्ट रेजिस्टेंस पे चलते हैं।
आप अगर मेरी ये बात मान लेंगे, इंप्लीमेंट कर लेंगे, जो मैं आपको हमेशा बोलता हूँ, मेरा वीडियो देख के दिन का दस हज़ार बीस हज़ार भले ही ना कमाए, बट आपके दस में से आठ ट्रेड हो जाएंगे पॉजिटिव। बात करेंगे kotak Mahindra. kotak Mahindra bank company क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पर जरूर देखिए। कोटक महिंद्रा का मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था ग्यारह जैन दो हज़ार बाईस, जब इसकी क्लोजिंग हुई थी nineteen thirty six point eight zero. Support one eighteen hundred, support two nineteen hundred, support three two thousand, resistance one two thousand, resistance sorry resistance one two thousand, resistance two two thousand one hundred and resistance three दिया था टू थाउजेंड टू हंड्रेड का। कोटक महिंद्रा आज के डेट पे अगर आप देखेंगे बारह दिसंबर सॉरी बारह फैब दो हज़ार बाईस इसकी जो क्लोजिंग है eighteen twenty eight point three five, support one sixteen hundred, support two seventeen hundred, support three eighteen hundred, resistance one eighteen hundred, resistance two nineteen hundred और रेजिस्टेंस थ्री है टू थाउजेंड का। हाईएस्ट अगर आप इसका देख रहे हैं nineteen seventy six point one five है और इसका इस महीने का जो लोएस्ट है वो seventeen hundred eighty two point two zero, यानी कि जो मैंने आपको आप कह सकते हैं कि सपोर्ट वन अठारह सौ दिया था वो अठारह सौ तक आ गया था। और इसका इस महीने का जो हाईएस्ट था नाइनटीन सेवेंटी सिक्स, जो मैंने पिछले महीने वीडियो बनाते टाइम ही बताया था, दो हज़ार बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है, सपोर्ट लेगा तो ऊपर जाएगा, बट वो रेजिस्टेंस बन गया दो हज़ार का लेवल। इसके लिए मैं आपको हमेशा बोलता हूँ, मैं यहाँ पे आपको जो भी सपोर्ट और रेजिस्टेंस दे रहा हूँ वो एज पर ग्राफ देता हूँ। इसके लिए मैं आपको इतने कॉन्फिडेंटली बोलता हूँ एट्टी परसेंट आप अगर मेरे भी वीडियोस देखेंगे दस बीस तो होंगे ही, जो मैं आपको हमेशा बोलता हूँ कोई शेयर है जो रेजिस्टेंस तोड़ के बहुत ऊपर चला जाएगा या सपोर्ट तोड़ के बहुत नीचे आ जाएगा, बट वो भी बहुत रेयरली होगा कि एक ही महीने में या पाँच छः दिन में या एक वीक में हो जाए आपका। बट अगर अगले महीने भी होगा, अगर आप मेरे वीडियोस रेगुलरली देख रहे हैं तो मैं अगर आपको कहीं पे दिख रहा है कि ग्राफ नीचे आ रहा है, कैंडल स्टिक नीचे आ रहा है, मैंने हमेशा बोला है अगर आप शेयर मार्केट पे इन्वेस्ट कर रहे हैं तो थोड़ा टाइम देना पड़ेगा। सैटरडे संडेज मूवी नहीं देखते हैं, सैटरडे संडे शेयर मार्केट वाले अपने रिसर्च करते हैं जिससे वो अपना नेक्स्ट पाँच दिन जो है मंडे टू फ्राइडे अच्छे से ट्रेड कर सके। आपको ढूंढना होता है कि ये दो दिन में जो सैटरडे संडे बंद रहता है कि ये दो दिन में कौन से शेयर्स हैं जो सपोर्ट जोन पे चल रहे हैं, सपोर्ट जोन पे कौन से कैंडल स्टिक आपको पॉजिटिव साइन दे रहे हैं, किसका आर एस आई बीस पे आके रुका है। ऐसे अगर आप होमवर्क करेंगे तब भी आपको जाकर बहुत अच्छा रिटर्न मिल सकता है। जो मैं आपको हमेशा बोलता हूँ, share market as a business अगर आप करेंगे तो इसमें अच्छा प्रॉफिट अर्न करेंगे, अगर आप एज ए गैम्बलिंग करेंगे तो डेफिनेटली आपको नुकसान ही होगा। स्टॉक मार्केट टिप्स में मैंने बहुत सारी बताई हुई है चीज़ें, आप मेरी प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। Stock market tips of stock market दस ग्यारह वीडियो है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप देखिए और उसे इंप्लीमेंट कीजिए, तब आप खुद देखेंगे आप में कितना इंप्रूवमेंट आता है, आपको कितना प्रॉफिट होता है। तो उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे। अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। जैसे मैं आपको सपोर्ट कर रहा हूँ, सही सपोर्ट और रजिस्टेंस देकर, उस तरह आप भी मुझे सपोर्ट कीजिए, मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आगे आपके फैमिली फ्रेंड्स पे फॉरवर्ड कीजिए जो लोग भी शेयर मार्केट में ट्रेडिंग कर रहे हैं या फिर इन्वेस्टिंग कर रहे हैं, ताकि ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन उन तक भी पहुंच सके।
Thank you so much, have a nice day.